Hello dear aspirants, welcome back to Bodhisattva PCS आज का जो important topic है इंडिन एकनोमी के तहत हम पढ़ेंगे आसंगाटिद शेत्र वर्सेस समाजिक सूरक्षा that means unorganized sector versus social security काफ़ी important है economic point of view से economy में पूछा जाता है current के लिहाँ से भी important है और यदि आपका LSW subject है इसमें labor law से related मुद्दे हैं labor security से related मुद्दे हैं social security से related मुद्दे हैं तो आपके LSW subject में भी यह काम दे सकता है और economic optional हो उसमें भी काम दे सकता है So my dear friend, if you are serious about 67 BPC men's examination then was this video from beginning to the last देखे, किसी भी topic को हम तोड के पढ़ते हैं ताकि answer writing करने में आसानी हो तो सबसे पहले इस topic को पढ़ेंगे देखेंगे कि इसका intro करेंगे कि मतलब असंगणी छेतर का मतलब होता क्या है इसके साथ साथ देखेंगे कि भारत में unorganized sector का क्या status है क्या features होते है इसके साथ social security plans जो भी government के दौरा बनाए गए है इसको manage करने के लिए तरह में जो है सरकार को क्यों हस्तक शेप करना चाहिए और देखिए जब COVID-19 का जो कुप प्रभाव पढ़ा था न अर्थ व्योस्ता पे तो सबसे ज़्यादा और अर्गनाइज स्रेक्टर जो है कुप प्रभावित हुआ था इससे तो इसके study के लिए इसके प्रभाव को कम करने के लिए mitigate करने के लिए भरतरी हरी महताब समीती बनीती कमिटी बनीती भरतरी रहती महताब के अध्यक्षता में तो इन्होंने क्या recommendation कर रहा था उसके बारे में देखेंगे और अंतत्तो गत्वा हम निशकर्स देखेंगे my dear friend ठीक है सारा पहला बैस तो फुल हो चुका है तो बहुत लोगों का admission में उसमें नहीं ले पाया तो लोगों का ऐसा request आ रहा था कि सर नया बैस शुरू कीजिए तो इसको ध्यान में रखते हुए 21 October जो है Hindi medium वालों के लिए हमने GS paper first and second के लिए नया बैस शुरू किया है जिसमें GS paper first और second के जो भी parts like history, policy, economic, geography, statistics that means आप जीसे DI बोलते हो उसके बाद current affairs के सारे economic international relations, science and tech सब cover कराये जा रहे हैं through video lecture and PDF notes सारी चीजें हमारा जो telegram group है paid group है उसी पे as per our schedule और timing जो है video lecture और PDF notes प्रवाइड करायेंगे ये मात्र इसके course fee है 2100 रुपिये charges है इसके यदि आप join करना चा आते हो तो यहाँ पर जो number है ये 981063805 इस पर WhatsApp कर सकते हैं या call करके इस bad limited seat मैंने रखा है तो आप जल्दी से enroll हो जाए ता और enroll होके आपने preparation का speed और standard दोनों maintain कर सकते हैं my dear friend ठीक है बहुत हुए marketing आप आगे बढ़ते हैं देखिए हम समझते हैं और और गनाई sector को इसका concept स समझाने के लिए मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहूंगा इसकी पात्र और जो भी घटना है सारे कालतनिक हैं मतलब यदि कहीं मतलब को मतलब मिलता है दी नाम और घटना तो उसके लिए मैं माफी चाहता हूं ठीक है चलिए शुरू करते हैं देखिए गाओं के एक रामाकान चौदरी के इट भट्टे पे कारे कर रहे होते हैं अचानक एक रात इटों की पकनी की स्तिती को जाचने के लिए रामाकान चौदरी द्वारा आदेश्ट दिया जाता है मंगरू चाचा भट्टे के उपर चड़ते हैं और यो होल बना होता है इटों के पकने की जादने इटो की पकने की अवस्ता जाचने के लिए उसके उपर का कैफ हटाते हैं, उनका पैर फिसलता है और उसमें गिर के उनके जीवन का दुखत अंत हो जाता है, ठीक है, उसके बाद होता क्या है, कि रामाकान चौदरी मामला कहीं बाहर न जाए, हो हला न बचे, कुछ 10 20,000 रुपिय दे के उनके फैमली को कमपनेशेशन के तौर पे चुपचाप मना लेते हैं, और मामला रावसाफ हो जाता है, ठीक है, अम मोरल अब दा स्टोरी कहानी का समापन हो जाता है, अम मोरल अब दा स्टोरी क्या बता रहे हैं, देखे यहाँ पे जो इड का बठा है, यह अन और्गनाइस सेक्टर का दियो तक है, रामाकान चौधरी अकुषल, रामाकान मंगरू चाचा की जो पूरी पूरा फैमली है, पूरा परिवार है, यह अकुषल स्रम का दियो तक है, आपने देखा कि जब मंगरू चाचा कार कर रहे होते हैं, उनकी मृत्ति हो जाती है, तो कोई सोसल सेक्योटी और कोई आर्थिक सुरक्षा उन्हें जो ओनर है, उस उद्योग का नहीं प्रोवाइड करा पा रहा है, तो यह सारी चीजें और्गनाइस सेक्टर के फीचर्स हैं, तो इसको यदि हम लिखेंगे, तो कैसे लिखेंगे, यह समझ लेजे, देखे और्गनाइस सेक्टर अर्थ बेवस्ता के वैसे सेक्टर्स होते हैं, जहां पे रोजगार की शर्तें नाहीं निशित होती हैं और नाहीं नियमित होती हैं, इसमें कोई समाजीक और आर्थिक रक्षा भी प्रदान नहीं होता है अंतरतो गत्वा, तो हमने देख लिया मोटा मोटी असंगती श्यत्र का उधारन इसके बाद देखे असंगती श्यत्र से related कुछ data है आपको समझना चाहिए इसका importance आपको समझ में आ जाएगा जब COVID-19 का कुछ प्रभा हुआ न जो अर्थ विवस्ता पे पढ़ा तो उसको study करने के लिए कि unorganized sector में कितने लोग है इसरम पोर्टल का गठन किया गया और उसमें रजिस्टर दो 28 करोड से आधिक स्रमिक है न उसमें ये पता किया गया जो big data analysis AI आजकल industry 4.0 में हमने पढ़ा था big data analytics क्या होता है तो big data analytics के थूप पता चला कि जो ये 28 करोड से आधिक रजिस्टर स्रमिक है न इनका मासिक आए 10,000 रुपिय से भी कम है 94% ऐसे स्रमिक है 94% से आधिक कि जिनका मासिक आए 10,000 रुपिय से भी कम है तो इस high in flattery जवाने में अर्थात जहां पर मुद्रा एस्पिती इतनी उच है 100 रुपिया 200 रुपिय का कोई value ही नहीं है 1000 रुपिय का कोई value ही नहीं है 10,000 रुपिया का क्या ही माने रपता है इस चीज़ को आप समझ सकते हो आए लो के अनुसार ये बताया गया है कि जो word की नियोजित आबादी है ना उसमें से 60% से अधिक आबादी जो है unorganized sector में कारे कर रही है तो हमने इंट्रो में ये सारी चीज़े जान लिया आप इंडिया का भी बता दें कि 42 करोर से जादा अनवचारी करमचारी है जिनका योगदान जो है GDP में लगबग 50 परतीशत के बराबर है इसकी intensity को समझिए इसकी importance को समझिए और इंडिया के लिए कितना importance है और इसको rules and regulation के तहत लाना बढ़ियां से regulate करना और जो भी करमचारी हैं इसमें workers हैं उनको social security और economic security और social security प्रवाइड करना जो है कितना महत्तपून है ठीक है तो हमने ये intro में जान लिया ये चीजे और असंगाटी शेतर का हमने वो देखा परिभाशा देखा और एक कहानी के तुरू मैंने उसका features होगरा बता दिया ताकि आप ज्यादा से अच्छे तरीके से समझ लो और कुछ data analysis के हमने ठीक है अब unorganized शेतर का श्वरूप क्या होता है जैसे देखिए जो मंगरू चाचा थे वो क्या किस लिये थे वहाँ पर क्योंकि वो बहुत ज़्यादा परिस्रमी है तो मैं आपको बताऊंगा unorganized sector वो तो एक मात्र दियोतक था एक example था इंट का भट्टा बहुत सारी बीडी making company हो गई या चटाई ओगरा making company हो गई दर्री बनाने वाली company हो गई कुछ भी जो घरे लोग एक दो family मिलके कारे कर रहे होते हैं सब unorganized sector में आते हैं ठीक है और जो corporate rule होता है rules and regulation होता है industry का उससे बाहर होते हैं तभी तो रामाकान चाचाचा रामाकान चौधरी के ऊपर कोई दवाव नहीं पड़ा economic and social security को लेके और मातर 10-20,000 रुपे में ही मामला को सल्टा दिया तो ये क्या है ये so off करता है ये बताता है यदि वो rules and regulation के अंतरगत बंदे होते तो जहां 10-20,000 रुपे में काम चल गया वहां पर उनको 4-5 लाख रुपे family को कम से कम compensation देना पड़ता ठीक है और permanent रोजगार जब तक उनका उद्योग चलता family members को भी देना पड़ता ठीक है तो कहीं न कहीं ये दो तक है कि जो भी unorganized sector है ये industry या corporate role जो भी कहिए उससे बाहर है ये ठीक है और कर्मचारियों को कोई कानूनी सुरक्षा पराप्त नहीं है और रामाकान चौदरी के ऊपर कोई कैसे case कर सकता था कोई मतला क्योंकि मालीजे जो मंगरूच आ जाते हैं उनको कोई कानूनी सुरक्षा ही नहीं परदान है कुछ भी परदान है ये नहीं है बस वो गए काम मां यह होंगे कि मालिक हमें काम दे दो हम गरीब हैं और हमारे पूरी फैमली जो है वो भूग की सिकार है यदि काम नहीं दोगे तो हमारा कैसे लालन पालन होगा तो उसने काम दे दिया उसके ऊपर कोई कोई और रूलिगेशन नहीं है कोई रूल्स और रेगुलिशन नहीं है रामा कान चौदरी के ऊपर किसलिए नहीं है क्योंकि जो स्रमिक होते हैं जो मंगरूच आचा है उनको कोई कानूनी सुरक्षा ही प्रदान नहीं है ठीक है तो होलिस्टिक पैन लेबल पे देखा जाए इकनॉमिक जो भी अन औरूल्स ऍ которая का इकनॉमिक है तो हम कह सकते हैं कि जो भी करमचारी होते हैं अकुशल होते हैं सरमपरदान होते हैं सरमपरदान कारें होता है और इनको कोई कानूनी सुरक्षा भी प्रदान नहीं होते ठीक है उसके बाद समाजिक सुरक्षा योजनाय चलाई जा रही है अनर्गनाइज सेक्टर्स के लिए तो कौन कौन से हैं देखे समाजिक और सारी अनर्गनाइज वर्कर्स और सोचल सेक्योरटी एक 2008 आया था इसी के अंतरगत केंदर सरकार चाहे वह बिकलांगता हो मातरित लाब हो या अनलाब हो उसको लेके या राजिस सरकार जो है करमचारियों के लिए उनके वेलफेर के लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाती है ठीक है इसके साथ सरकार के दवारा इस्रम पोर्टल का गठन किया गया है ठीक है पीम श्रम योगी मांधन योजना आपको पता है कि जो भी unorganized sectors के सरामिक हैं उन्हीं के लिए योजना लाई गया थी पीम रोजगार प्रोसान योजना unorganized sectors के लिए लाया गया था ऐसे बहुत सारे examples आप लिख सकते हो ठीक है जो भी unorganized sectors के लिए social security के लिए लाया गया है my dear friend ठीक है अब आप को होगे कि चलिए आपको लगमक ये समझ में आगया होगा ना कि सरकार को हस्तक शेप क्यों करना चाहिए तो आप यदि मैं आपसे पूछू हूँ तो आपके मन में ये प्रश्न उट सकता है चलिए ठीक है उनको रोजगार मिल रहा है और सारी चीजे मिल रही है तो सरकार को हस्तक शेप करना ही क्यो चाहिए माली जी कि वो अकुषल है उनके पास कुषलता तो है नहीं तो और अर्गनाइज सेक्टर की बड़ी-बड़ी कमपणियां computer industry या ऐसे software industry में वो काम तो करेंगे नहीं तो ऐसी जगों पर ही तो उनको काम करने को मिलेगा तो सरकार को क्यों चाहिए कि यह लोग इंटर्वेंशन करें गोर्मेंट गरा क्यों इंटर्वेंशन करेगी इस अनर्गनाइज सेक्टर में आपका दिमाग जिन्दा है तो ऐसा प्रशन उटना लाजमी है और उठना भी चाहिए अगर नहीं उठ रहा है आपका जो है मेंस एक्जाम में प्रशनाल्टी चेक करी जाती है आंसर राइटिंग के तुरू कि आपका थौट प्रोसेस क्या है आप क्या कहना चाहते हैं किसी टॉपिक से रिलेटेड और यहीं जब आप मेंस प्रपरेशन के दौरान सिखते हो न वो जाके आपके इंटर कर्टर में मैं कोशिश करता हूं कि एक्जाम्पल्स के द्वारा जो है मैं आपको चीजें समझाओ ताकि जो है आप अराम से समझ सको और आपका जो सेंस ऑफ वंडर है न वो एक्टिवेटर है ठीक है अब हस्तक शेप क्यों है सबसे पहले देखिए आप जो भी पब्लिक अद्मिस्टेशन के स्टुडेंट्स होंगे आपने देखा होगा कि जो सुरुवात में इंडर्स्ट्रियालाइजिशन हुआ 18 मी सदी के लास्ट और 19 सवी सदी के पुरवार्द में तो वहां पे जब इंडर्स्ट्री बिक्सित हुई जब स्टीम इंजन का निर्मान हुआ शहरी करण हुआ बहुत सारी चीज़े हुई तो कारे की जो दसाएं थी वह मानिमिये नहीं थी बहुत घुटन भरा कमरा होता था उसी में पता चले इंजन चल रहा है उसी में कर्मचारी कारे कर रहे हैं जो जो भी थिंकर्स थे इसमें administrative थिंकर्स आप पढ़ते हो तो उन् प्रोवाइड करने के लिए सोचा तो उसी सोच को हम थिंकर्स के रूप में administrative थिंकर्स के रूप में पढ़ते हैं ठीक है तो स्वास्त शुरॉक्षा आपने देखा कि वहां पर क्या है जो कोल का फ्यूम निकलता हो जब कोल और उसी से तो बट्टा या लकडी से तो तो सरकार को चाहिए इसी लिए कि कोई rules and regulation निकाले बनाए कि भाया जो आप कारे कर रहे हो आप इस industry के honor हो ये उद्यों के honor हो तो आप जो अपने करमचारी हैं उनको भी सुरक्षा प्रतान करो इसके साथ साथ आप ये तो करमचारी से related हो गया जो forms होते है न जो छोटे-छ संस्ताइं होती हैं उन पर ध्यान देना चाहिए ताकि इनकी तरलता लिक्विडिटी बनाए रखें इन फर्मों को और जब भी आवश्यक्ता पड़े लोन हो गरा कि तो असानी से दे सकें साथ साथ सरकार को चाहिए कि targeted social safety nets develop करे अथा जो लोग असंगड़ी शेत्र में कार कर रहे हैं उनको समाजिक और आर्थिक स्रक्षा नहीं परदान करी जा रही है उनके लिए special targeted security net develop करी जाए जैसे targeted PDS था ना कि जो लोग अत्यांती निमना वस्ता में हैं उनको targeted PDS के थ्रू लाब परदान किया गया था उसी तरह ये कहा जा रहा है कि targeted social safety net भी provide कराना और unorganized sector का आकार जितना छोटा हो उतना ही अच्छा होता है my dear friend ठीक है अब देख लिए महताब समीती चुकी इसके recommendation के लिए बनी थी तो उन्होंने क्या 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 recommendation किया कि देखी जो unorganized sector के workers हैं उनका database तयार किया जाए इसरम portal database तयार किया जाए और उससे अध्यान निका जाए कि इनके welfare के लिए इनके economic और social welfare के लिए क्या क्या करना जरूरी है उसके बाद social security और economic security प्रदान करी जाए ये इनका recommendation था करमचारियों को उसके बाद special focus on women देखिए जो महिला होती है न यदि काररत है तो वो सबसे ज़्यादा संभावना ये होती है कि वो unorganized sector में कार जाबते हैं वहाँ पे उसी कारे के लिए जहां male को 100 रुपे दिया जाएगा वहाँ female को 80 रुपे मिल रहा होगा ठीक है तो इन सारी चीजों पर भी ध्यान देना चाहिए उसके बाद शहरी गरीबों पर ध्यान दे के कभी-कभी हम बात करते हैं तो केवल rural area पर dependent हो जाते है टोटली फोकस होता है लेकिन शहरी गरीबों पर हम ध्यान ही नहीं दे पाते हैं हलाकि वो ज्यादा ही sensitive मामला है क्योंकि शहरों में यदि माली आप गाओं में रहना तो आप डबा लेके चले जाओ कि फालाना चाची थोड़ा सा मेरे को डाल दे दो या चीनी दे दो तो ऐ इन लोगों पर भी ज्यादा ध्यान देने की आउशकता है इनके लिए भी आवाश का निर्मान करो और microfinance unit तक इनकी पहुंच हो इनको social security दो और economic security दो तो हमने total data analysis किया total facts analysis किया unorganized sector पर